अभी डराने के लिए है ब्रह्मास्त्र कि हम चैंपियंस ट्रॉफी से पुल आउट कर रहे हैं। ये खबर मैंने पहले भी की थी। खबरें आई हैं, I don't know कितनी सही है कितनी नहीं। आ, पाकिस्तान ने यह कहा है कि हम हाइब्रिड तो करा देंगे इंडिया के मैचेस दुबई में, लेकिन पाकिस्तान दुबई नहीं जाएगा। कि ब्रॉडकास्टर भी ऑब्वियसली परेशान तो होगा ही कि इंडिया और पाकिस्तान को जी आप एक पूल में मत रखना। और जिस पे ब्रॉडकास्टर जो है बिफर पड़ा, उसने कहा जी आईसीसी हमने तो आपको पैसे दिए हैं, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान गेम की वो एक हाई वैल्यू होती है, आपके तो हम जी पैसे काट लेंगे।
ब्रॉड
इस अब ये कोई नहीं चाहेगा, आईसीसी कोई बोर्ड या कोई वोट या कोई मेंबर नहीं चाहेगा, इंक्लूडिंग बीसीसीआई, कि Pakistan cricket board, Pakistan cricket team Champions Trophy से पुल आउट कर जाए और कहे कि जाओ आईसीसी हम छोड़ते हैं चैंपियंस ट्रॉफी को। Well, that can change the dynamics of world cricket. I don't think ICC ऐसा होने देगा, बट अगर ऐसा दो परसेंट भी होता है ना, it will change the entire dynamics.
अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel just cricket. दोस्तों हाइलाइट्स आपने देख ली ही हैं, चंद सेकंड्स के बाद फुल वीडियो के जानिब भी चलेंगे। Champions Trophy 2025 के हवाले से एक और ख़बर निकल कर सामने आ रही है। आईसीसी ने एक मीटिंग बुलाई है। अगर पाकिस्तान Hybrid Model एक्सेप्ट नहीं करता तो ऑल बोर्ड्स की वोटिंग के ज़रिए इस चीज़ का फैसला किया जाएगा। जब Vikrant Gupta का कहना है अगर फिर भी फैसला पाकिस्तान के हक़ में नहीं आता और पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी से पुल आउट करता है तो ये आईसीसी के साथ साथ पूरी दुनिया को बहुत बड़ा नुकसान होगा। जानते हैं फुल वीडियो में कि भारतीय मीडिया के मशहूर एंकर Vikrant Gupta का इस पर क्या रद्द अमल है, मगर उससे पहले अगर आप भी हैं क्रिकेट के फ़ैन तो क्रिकेट की हर लेटेस्ट खबर के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके।
वहां तक पहुंच गया जहां पर इसको आईसीसी बोर्ड की मीटिंग में लेकर जाया जाएगा। मगर उसके बाद ये खबरें आई हैं, I don't know कितनी सही है कितनी नहीं, आ, कि ब्रॉडकास्टर भी ऑब्वियसली परेशान तो होगा ही। फिर पाकिस्तान ने यह कहा है कि हम हाइब्रिड तो करा देंगे इंडिया के मैचेस दुबई में, लेकिन पाकिस्तान दुबई नहीं जाएगा।
हाला
विच मींस, विच मींस, ये खबर आई है कि इंडिया और पाकिस्तान को जी आप एक पूल में मत रखना। और जिस पे ब्रॉडकास्टर जो है बिफर पड़ा, उसने कहा जी आईसीसी हमने तो आपको पैसे दिए हैं, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान गेम की वो एक हाई वैल्यू होती है, आपके तो हम जी पैसे काट लेंगे।
ब्रॉड
इसमें मेरा सिर्फ एक छोटा सा व्यू ये था कि अगर पाकिस्तान ने ये कहा है, and Rahul point to be noted, अगर पाकिस्तान ने ये कहा है कि हाइब्रिड हमें मंजूर है लेकिन पाकिस्तान की टीम नहीं जाएगी दुबई, तो इंडिया और पाकिस्तान को अलग ग्रुप में रखो। सो ये तो मेरे ख्याल से एक तरह से
क्या ये पीसीबी का प्रेरोगेटिव है कि स्केड्यूल क्या होगा?
नहीं, ये आईसीसी का टूर्नामेंट है, बड़ा सिंपल सी बात है।
ये आईसीसी का है।
नहीं, मैं तो बल्कि ये कह रहा हूं कि उसमें आ, क्या पाकिस्तान ये मान गया था कि हाइब्रिड ओके?
ये भी एक फर्स्ट स्टेप है बाय the way कि हाइब्रिड ओके है बट पाकिस्तान की टीम नहीं जाएगी दुबई, इंडिया पाकिस्तान का मैच आप अलग अलग कर दो। सो वो तो इतना तो मान गए कि हाइब्रिड होना, फिर इसका मतलब तो उनकी सरकार ने अगर ये कहा हुआ है कि नहीं पाकिस्तान में ही होगा, तो फिर ये दूसरी खबर कहां से आ गई? फिर ये तो मतलब मामला ही नहीं बनता ना।
मैं मैं इसीलिए कह रहा हूं कि फिलहाल आ, मैं इस बात को यहां पर मानता हूं कि दोनों चीजें यानी बीसीसीआई और पीसीबी दोनों अपने अपने स्टैंड पर फिलहाल अड़ी हुई है। पीसीबी कह रहा है कि पूरा का पूरा जो टूर्नामेंट है, चैंपियंस ट्रॉफी है, आप पाकिस्तान में कराइए। इंडिया ने अपनी पोजीशन स्टैंड क्लियर कर दिया है, हम पाकिस्तान नहीं जा रहे हैं। तो खबर फिलहाल ये है कि 26 नवंबर यानी ट्यूसडे, एक दिन बाद जब आपके आईपीएल ऑक्शन खत्म हो जाएंगे, उसके ठीक एक दिन बाद आईसीसी के बोर्ड मेंबर्स की एक मीटिंग बुलाई गई है। आईसीसी में <coughs> 12 फुल मेंबर्स हैं और तीन आपके इंडिपेंडेंट मेंबर्स हैं।
वर्चुअल मीटिंग।
ये वहां पे डिस्कस होगा, ये कन्विंस कराने की कोशिश करी जाएगी कि इस चैंपियंस ट्रॉफी को आप Hybrid Model पे करा लीजिए, यानी पाकिस्तान और यूएई, दुबई प्रिसाइजली को होस्ट कर लें। पाकिस्तान अगर नहीं मानता है तो उसकी भी एक इवेंचुअलिटी है, उसका भी एक ऑप्शन होता है। यूजुअली उसमें सिंपल सी एक बात होती है कि ये एक इंडिया सारे बोर्ड मेंबर्स हैं, सबका एक एक वोट होता है आईसीसी में। अगर नौबत वहां तक पहुंच गई, अगर कोई आ, आ, जो भी बोर्ड मेंबर है वो अगर आ, या बीसीसीआई पीसीबी अगर नहीं मानती हैं तो जो डिस्कशन है, जो एजेंडा है, वो वोटिंग के लिए चला जाता है। और वोटिंग में सिंपल सी बात है, ये पंद्रह मेंबर्स वोट करेंगे कि Hybrid Model होना चाहिए या नहीं होना चाहिए।
बड़ी सिंपल बात यह है जो राहुल ने आपको बताया।
सिंपल सा प्रोसीजर है।
फिलहाल पाकिस्तान कह रहा है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट भी कह रही है कि पाकिस्तान में ही होना चाहिए, हाइब्रिड नहीं। इंडिया ने यह कहा है कि जी हमारी सरकार परमिशन नहीं दे रही है प्लेयर्स पाकिस्तान जाके खेले, तो बीच का रास्ता यह था हाइब्रिड, लेकिन वो पाकिस्तान को फिलहाल मंजूर नहीं है। The point to be noted is कि ये टूर्नामेंट आईसीसी का टूर्नामेंट है, ये पाकिस्तान का या इंडिया का टूर्नामेंट नहीं है, आईसीसी का टूर्नामेंट है। और जो ये खबर दो दिन से चल रही थी कि पाकिस्तान ने ये कहा है कि हम हाइब्रिड खेल लेंगे लेकिन इंडिया के मैच दुबई में होंगे, लेकिन पाकिस्तान नहीं जाएगा दुबई, तो इंडिया पाकिस्तान को अलग पूल्स में रखो। और इस पर ब्रॉडकास्टर बहुत नाराज है। दोस्तों, इस पर मैं छोटी सी आपको एक बात बताता हूं। एक्चुअली ना, अगर ये पाकिस्तान ने बोला है तो वो तो फिर अपनी सरकार के अगेंस्ट चले ही गए, वो तो मान ही गए हाइब्रिड कर लो। यही कहा ना उन्होंने कि इंडिया और पाकिस्तान को अलग पूल में रख दो, नंबर वन। नंबर टू, ये पाकिस्तान Cricket बोर्ड का प्रेरोगेटिव या इंडियन Cricket बोर्ड का प्रेरोगेटिव नहीं है कि दोनों एक पूल में हो या ना हो। भाई साहब, ये टूर्नामेंट आईसीसी का टूर्नामेंट है, आता है ये आईसीसी ने तय करना है कि इंडिया पाकिस्तान एक पूल में होगा कि नहीं होगा, वो इंडिया ने या पाकिस्तान ने तय नहीं करना। थर्डली, अब क्योंकि होस्टिंग राइट्स पाकिस्तान के पास है, उनका ये राइट है कि वो कहां पर करवाना चाहते हैं, बट इन this case अब आईसीसी बोर्ड जो राहुल ने बोला 12 प्लस तीन, ये पंद्रह वोट है
प्लस तीन बारह बेसिकली क्या होता है, बारह आपके मेंबर बोर्ड जिनको हम बोलते हैं, आपके अफगानिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश।
टेस्ट प्लेइंग कंट्रीज।
सिंपल सी बात है, Hybrid Model होगा यूएई में और पाकिस्तान में। जी वोटिंग हो रही है।
नहीं, पहले तो बैठ के आप ये तय करेंगे कि मसला क्या है। पाकिस्तान ऑब्वियसली कहेगा कि जी हमें मिला है, हमारी सरकार ने कहा है। अब उसके बाद आईसीसी में क्लाउड की बात आ जाती है कि ये तो सब आप जानते ही हैं कि जी इंडिया तो जा नहीं सकता। अब पाकिस्तान कहेगा जी हमने तो पाकिस्तान में कराना है, तो फिर उसके पास ऑल और नथिंग वाली बात आ गई ना। The moment Pakistan ये कह दे कि हम तो या तो कराएंगे ही नहीं या फिर हम पाकिस्तान में कराएंगे, so in that case the moment अब लड़ाई होगी टूर्नामेंट तो होना ही होना है, तो वोटिंग आ जाएगी। अब पाकिस्तान ये नहीं कह सकता कि हमें और इंडिया को अलग पूल में रखिए, they can not, it is ICC tournament, ठीक है। अब दूसरी बात है कि आ, मुझे यह भी लगता है राहुल कि देखिए पॉलिटिक्स, जो पॉलिटिशियंस होते हैं वो पॉलिटिक्स मेरे और आपसे बेहतर जानते हैं। क्या ऐसी सिचुएशन हो सकती है कि मोहसिन नकवी साहब जो कि इंटीरियर मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के और पीसीबी चीफ भी हैं, वो ये स्टांस, सरकार भी वो है और पीसीबी वही है, और वो स्टांस उन्होंने लिया हुआ है, लिया हुआ है, लिया हुआ है, और वो आईसीसी में चले जाते हैं बोर्ड की मीटिंग में, वहां कहते हैं कि देश की आवाज है, मेरे <laughs> मुल्क के सारे लोग कहते हैं कि इज्जत नाक नहीं कटनी चाहिए, और फिर वोट में पाकिस्तान हार जाता है।
जी। मैं शुरू से देखिए ये
वोट में हार गया, फिर वो कम से कम पाकिस्तान में आके ये तो कहेंगे कि मैं लड़ा, वोट पे हार गया, फिर वो कहेंगे देखो जी इंडिया ने तो वोट खरीद लिए थे। ठीक,
मोहसिन नकवी, उन्होंने एक स्टैंड लिया कि भाई मैं और पॉलिटिकली और पूरे अपने मुल्क के लिए उन्होंने कहा कि जी नहीं हम झुकेंगे नहीं, हम झुकेंगे नहीं, झुकेंगे नहीं। उनको एक्चुअली सूट करता है ये कि भाई देखो हम जितना लड़ सकते थे हम लड़े, हम झुके नहीं, बट इवेंचुअली जब मामला बोर्ड मेंबर्स के हाथ में चला गया, वहां पे बाय शो ऑफ हैंड्स या फिर वोटिंग के uh, को देखते हुए हमें
if it comes to vote कि अगर वो पाकिस्तान आ, कह रहा है कि हमारी सरकार और वहां के लोग और पाकिस्तान Cricket बोर्ड करवाएगा ही नहीं हाइब्रिड के अलावा, फिर उनके पास एक और चॉइस है। अब वो चॉइस ऐसी चॉइस है जो या तो दिखाने के लिए है, अभी डराने के लिए है, ब्रह्मास्त्र, कि हम चैंपियंस ट्रॉफी से पुल आउट कर रहे हैं। ये खबर मैंने पहले भी की थी। अब ये कोई नहीं चाहेगा, आईसीसी कोई बोर्ड या कोई वोट या कोई मेंबर नहीं चाहेगा, इंक्लूडिंग बीसीसीआई, कि Pakistan Cricket board, Pakistan cricket team Champions Trophy से पुल आउट कर जाए। वो थ्रेट दे सकते हैं, आ, पर वो भी दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं। अगेन ऐसा होगा नहीं, मैं कहता हूं दो परसेंट अगर ऐसा हुआ तो आपको यह भी फिर तय करना होगा कि बिना पाकिस्तान के चैंपियंस ट्रॉफी क्या हो सकती है।